एपिसोड 843 तीन प्रेगनेंट लड़किया अनन्या अपने मोबाइल के फ्लेश लाइट से लेटर्स बना कर माया और रुपेश को कुछ समझाने की कोशिश कर रही थी वो एक एक लेटर हवा में लिख रही थी माया ने कहा ये क्या लिख रही है कुछ समझ नहीं आ रहा है एक बार भी समझ नहीं आए इसने क्या लिखा है रुपेश ने कहा मैडम एक सेकंड अगर आप थोड़ी दर चुप रहे हैं तो मैं समझने की कोशिश करू और फिर वो बोला ये लेडी कहना चाहती है एल ए हाँ ये लेडी कहना चाहती है मतलब यहाँ पर कोई लेडी है श रुपेश ने कहा ये क्रॉस का मतलब शायद डेंजर है यहाँ पर कुछ तो खत्रा है तब ही अनन्या का मुबाइल स्विच ओफ हो गया और उसने इरिटेट होकर अपने मुबाइल को पटका और अपना सर थाम कर बैठ गई माया बोली क्या डेंजर डेंजर मतलब क्या कह रहे थे तो उसने क्रॉस बना कर हमें बताया है कि यहाँ डेंजर है हमें इसके आगे नहीं जाना चाहिए हमें अनन्या को बाहर निकालने के लिए यहीं से कुछ करना होगा माया ने कहा ओ कम ओन रुपेश यहां हमारी खुद की जान फसी होई है हम यहां से निकलने वही बहुत बड़ी बात है हम इसे जहां से निकालेंगे और वैसे भी हमारी कौन लगती है यह तो बस मेरे सौतेले बेटी की गर्ल्फ्रेंड है इससे मेरा क्या लेना देना यह फसे हुए हैं और अनन्या यहां पर हमसे पहले से फसी हुई है क्या पता अगर हम इसे निकाल लेते हैं तो शायद हमारे लिए भी बाहर निकलने का कोई रास्ता मिल जाए वरना हम कब तक यहां भटकते रहेंगे भूक और प्यास के मारे अब एक एक कदम चलना मुश्किल हो रहा है खासकर प्यास के मारे तो कम से कम इस वक्त ये तो सोचिये ही मत कि ये कौन है और आप कौन है इस वक्त सर्फ ये सोचिये कि हम सब बाहर कैसे निकले और हम सब एक साथ फसे हुए हैं तो एक साथ कोशिश कर कि यहाँ खत्रा है, कहिए ऐसा तो नहीं कहना चाती कि यहाँ कोई लेडी है जिसके जरीए इसे इस कैट से निकाला जा सकता है। रुपेश बोला, हो सकता है, मुझे लगता है हमें यहीं इंतजार करना चाहिए। शायद कोई लेडी यहाँ आए। रुपेश ने इधर उधर देखा तो उसे एक चट्टान नजर आई, एक बड़ी सी कोईले की चट्टान, रुपेश बोला, चलिए, इसके पीछे छुपकर बैठ जाते हैं और इंतजार करके देखते हैं कि यहाँ कौन आता है, उसके बाद देखेंगे कि हमें आगी क्या करन रुपेश ने अनन्या को हाथ के इशारे से भरोसा रखने के लिए कहा, और वो दोनों जाकर उसी चट्टान के पीछे छुप गए, उन दोनों को छुपता देखकर अनन्या को भी सुकून मिला, वो मन में बोली, आई होब कि ये लोग कुछ कर पाए, वैसे माई का मुकाबला तो क्या ही कर पाएंगे, बट फिर भी मेरे पास उमीद करने के लावा और कोई आपशन भी तो नहीं है, एक तरफ जहां अनन्या ये उमीद कर रही थी कि रुपेश और माया मिलकर कुछ कर पाए, वह इन दू उसे हाथ से हटाया, और जैसे ही उसने उस पत्थर को हटाया, वहाँ पर नीचे जाने के लिए रास्ता दिखा, सुमेर आराम से कुछ सीड़ी नीचे उत्रा और वापस उस पत्थर को अपनी जगा पर लगा दिया, अब बेस्मेंट बिलकुल चेंज हो गया था, पहले जै जब पीछे की तरफ देखा तो वहाँ माई खड़ी थी, माई ने सुमेर को देखकर हसते हुए कहा, क्या हुआ, एक के बाद एक तुम्हारी सारी चाल असा फल हो रही है, भारे हुए खिलाडी के तरह खुद चल कर यहाँ आयो, सुमेर ने कहा, यहाँ मैं आपके ताने सु लड़नी है, सुमेर, मैंने तुम्हे पहले ही कहा था सतर्क हो जाओ, लेकिन उस समय तो तुम अपने ही गमन में थे, सुमेर ने कहा, आगे की बात करें, आगे की तैयारी पर ध्यान दीजे, क्योंकि ध्रुव बहुत सतर्क हो गया है, उसने आज मेरे प्रेत को नश्ट कर इसी तरह से मेरी सेना कमजोर होती चली जाएगी, इससे पहले कि मेरी सेना कमजोर हो, मैं चाहता हूँ कि मैं उन लोगों को जितना हो सके उतना उलचा सकूँ, और हम उस द्वार की तरफ आके बढ़ जाए, माई ने आगे की तरफ इशारा करते हुए कहा, चलो मेरे साथ, म पर कई सारी अंधीरी रोशनिया इधर से उधर घूम रही थे, सुमेर ने कहा, लगता है बहुत गहरी सुरक्षा है, माई बोली, करना ही पड़ेगा, अब बहुत जल्द उसके जागने का समय हो जाएगा, और जब वो जाग जाएगी तम हमारा खेल शुरू होगा, इतना क पीचे फर्ष पर बैठने का इशारा किया, सुमेर उनके साथ फर्ष पर बैठ गया, और माई अपने हाथ से उस फर्ष पर हाथ खुमाने लगी, जैसे जैसे माई हाथ खुमाती गई, उस पर एक नक्षा जैसा बनता जा रहा था, एक गैरा नक्षा जो चमक भी रहा था, जिससे सब कुछ clearly समझ में आ रहा था। सुमेर बोला, ये तो गिरपुर के महल का नक्षा है, है ना। माई बोली, हाँ ये उसी का नक्षा है, और हम जिस दर्वाजे की बात कर रहे हैं, वो दर्वाजा हम यहीं से खोलेंगे। ये सुनकर सुमेर ने कहा, ये क्या कह रही हैं आप, आपने मुझे शामिल किया, हमने इतना सब कुछ मिल कर किया, अब आप कह रही हैं कि आप गिरपुर में वो द्वार खोलेंगे, वो द्वार तो यहाँ से खोलना चाहिए, आगर मुझसे पूछे बिना आपने इतना प्रक्रिया की तो समय नश्ट होगा, तुमने एक नकली द्वार बनाया, द्वार क्या, बस माया बनाई और उसमें तुमको कितना समय लगा, तुम्हें याद है ना, द्रूफ और बाकी लोगों को भटकाने के लिए उस आग के बीच में उस द्वार का नर्मान करने में ये सुनकर सुमेर के दिमाग में भी एक आइडिया आया और उसने कहा, अगर हम रातो रात यहां से निकल कर गायब हो जाए, तो द्रूफ को तो पता ही नहीं चलेगा कि हम आखिर गए कहा, जब तक वो कुछ सोच समझ पाएगा, तब तक हमारा काम हो चुका होगा, और इसे में मुझे लग रहा है कि आप जो कहरेंग है वो गलत नहीं है, आप सही कहरेंग है, हम इस प्लानिंग के साथ आगे बढ़ सकते हैं, माई ने कहा, बस ठीके फिर, तीन दिन बाद हम गिरपूर चले जाएंगे और अपना काम शुरू करेंगे, क्योंकि अगले हफते समस्या है, सारी प्लानिंग तो हो गई है, और रही बात यहां से जाने की तो मैं तो कुछ भी बहाना बना कर यहां से निकल सकता हूँ, मेरे लिए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, माई बोली, तुम्हारे लिए कोई दिक्कत वाली बात हो ना हो, लेकिन जो मैं कहने वो बहुत ही मुश्किल वाली बात है और उसमें समस्याइं भी है। सुमेर ने कहा आप बताइए तो सही कैसी समस्या है। मैंने बहुत बड़ी-βड़ी समस्याओं का समाधान किया, ये तो छोटी-मोटी बात है। माई ने कहा, पहले सुन तो लो, पहले ही निशकर्ष पर मत पहुँच जाओ, हमारी क्रिया को शुरू होने से पहले हमें तीन महिलाओं की जरुरत होगी, तीन ऐसी महिलाएं जिनकी उम्र 21 साल से कम हो लेकिन विवाहित हो और गर्वती भी हो, ये सुनकर सुमेर थोड़ी दे तो इस बात की तो तुम चिंता मत करो, और हाँ, अगर ध्यान से ढूंडोगे तो तुमें कई ऐसी अविवाहित लड़कियां भी मिल सकती हैं, और अगर तुम अविवाहित गर्वती लड़कियों को पकड़ पाते हो, तो जादा सही रहेगा, क्योंकि उनकी घरवाले तो उन तीनों के रक्त से ही हम उस अस्थान को सीचेंगे, उसके बाद ही हमारी साधना शुरू होगी, और उसके बाद ही हम अपने अगले चरण में पहुँच पाएंगे, और गर्वती इसलिए, क्योंकि उनकी उर्जा अथिक होती है, और उनके गर्व में जो बच्चा होता ह है, उससे शैतान बहुत खुश होता है, वो हमारी पुकार जल्दी सुनेगा, और जितनी ताकत हम उस द्वार को खोलने में लगाएंगे, उतनी ही ताकत वो भी लगाएंगे, और इस तरह से बड़ी आसानी से हम उस द्वार को खोल पाएंगे, समझ के? सुमेर कुछ सोचता हुआ बोला, समझ तो गया हूँ, लेकिन ये जो शर्त आपने रखी है, ये मुझे बड़ी मुश्किल लग रही है, अब शादी शुदा लड़कियों को ढूड़ना तो आसान है, जो प्रेग्डेंट है, लेकिन जो शादी शुदा नहीं है, भला कौन सी लड़की बताएगी कि मैं शादी शुदा नहीं हूँ और पेट से हूँ, वो तो इस बात को छुपाएगी न, ऐसे में उन्हें धून पाना इतना आसान तो नहीं होगा, और तीन दिन के बीदर तो बहुत ही मुश्किल होगा, माई एकदम से बूली, तो तुम से ये काम नहीं होगा, तुम यही कहना चाहते हो न, सुमेर ने कहा, मैंने ऐसा तो नहीं कहा, मैंने ये कहा कि ये मुश्किल है लेकिन आफ फिकर मत करिये, मैं इसका कुछ तो इंतिजाम करूँगा, और मैं उन्हें धून कर निकालूँगा, अभी मुझे बस ये सोचना है कि ये कैस अब मैं चलता हूँ। सुमेर, कल की हमारी मीटिंग कैंसल है, दरसल मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ, मेरी पत्नी की तविद बहुत सीरियस हो गई है, मीटिंग की अगली डेट मैं तुम्हें बताता हूँ, इतना कहकर कॉल डिस्कनेक्ट हो गया और सुमेर की होठो पर मुस्कुरा हाटा गए, सुम